वो एड लिमिट आपको कैसे रिमूव करना है, कैसे आपको एड लिमिट से बचना है, क्या आपके Google Adsense account पर एड लिमिट ना लगे, क्योंकि काफ़ी ब्लॉगर की यह प्रॉब्लम रहती है कि एड लिमिट लग जाती है। जब वो प्रो ब्लॉगर रहता है, जर्नी स्टार्ट करता है, तो वो Google Adsense में अप्रूवल लेने में काफ़ी टाइम लग जाता है और अप्रूवल होने के बाद जब वो प्रॉब्लम फेस करता है, वो क्या प्रॉब्लम रहती है, Google Adsense ad limit. अगर आपके Google Adsense account में एड लिमिट लग जाती है तो आपको बहुत प्रॉब्लम फेस करना पड़ती है। इसलिए मैं आपके लिए एडवांस में वीडियो लेके आ रहा हूँ, जिससे आपको Google Adsense account में आपके एड लिमिट ना लगे और आपको कैसे सॉल्व करना है, कैसे फिक्स करना है, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को कंटिन्यू लास्ट तक जरूर वॉच करें। यह वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है, जिससे आपको एड लिमिट का पूरा पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा और जिससे आपको बाय फ्यूचर आपको ad limit Google AdSense account में कभी एड लिमिट नहीं लगेगी। क्योंकि काफ़ी बिगिनर का डाउट रहता है कि उसमें काफ़ी टाइम लगता है Google Adsense का अप्रूवल, बट उसके बाद Google Adsense का अप्रूवल मिल जाने के बाद भी कभी किसी को एंड एड लिमिट लग जाती है तो उसको बहुत प्रॉब्लम फेस करना पड़ती है। तो आपको उसको कैसे रिमूव करना है, कैसे बचना है, जिससे आपको अपने Google Adsense account को सेव रख सकते हैं, एड लिमिट से सेव रख सकते हैं, क्योंकि काफ़ी लोगों को यह प्रॉब्लम फेस करना पड़ती है। ओके गाइस, करते हैं video start. Point by point मैं आपको डिस्कस करूंगा, जिससे आपका हर एक पॉइंट क्लियर होता जाएगा और आपको बाय फ्यूचर एड लिमिट नहीं आएगी Google Adsense पे। फर्स्ट पॉइंट है कि आपको Google Adsense की तरफ से एड लिमिट कैसे आती है, क्यों आती है, किस कारण से आती है। काफ़ी ब्लॉगर का क्वेश्चन रहता है कैसे आती है, क्यों आती है और क्यों लगती है एड लिमिट की एरर आती है Google Adsense account पे। फर्स्ट पॉइंट है कि आपको उसका बेसिक पॉइंट है, जब आप अपना ब्लॉग बनाते हो, बिगनर रहते हो, ब्लॉग को क्रिएट करते हो, 20 एंड 50 पोस्ट कंप्लीट करते हो या 100 पोस्ट कंप्लीट करते हो, तो उसको अट्रैक्टिव प्रोफेशनली बना के कंप्लीट करते हैं। फिर आप क्या करते हैं कि रिलेशन को या फ्रेंड सर्कल को आप शेयर करते हैं एंड शेयर करने के साथ साथ क्या होता है कि जो आपके फ्रेंड रहते हैं एंड रिलेटेड रहते हैं, जो आपसे जालस जालस करते हैं, जो आपको मतलब खुशी नहीं देखना चाहते, आप कितना कमा रहे हो उससे जेलस करते हैं, तो वो क्या करते हैं आपकी वेबसाइट पर इनवैलिड एक्टिविटी करते हैं। इनवैलिड अगर आपकी वेबसाइट पे इनवैलिड एक्टिविटी होती है तो वो क्या करता है, Google Adsense उसको ट्रैक करता है। ट्रैक करने के कारण उसमें एंड एड लिमिट का आपको एरर शो कर देता है Google Adsense के थ्रू। इसीलिए आपको कहीं फ्रेंड सर्कल पे आपको शेयर नहीं करना अपने ब्लॉग को। मैं तो यह अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ कि आप अपने ब्लॉग की इन्फॉर्मेशन किसी को ना दें। आपको ट्रैफिक लेके आना सोशल मीडिया के थ्रू लेके आ सकते हैं एंड आपको गूगल सर्च कंसोल से ट्रैफिक लेके आना है। अगर आप प्रो ब्लॉगर बनना चाहते हो तो आपको एसईओ कंप्लीट करके and Google search console search engine के थ्रू आपको ट्रैफिक लेके आना है अपने ब्लॉग पर, जिससे आप इजीली अर्निंग कर सकते हैं, उसमें आपको कोई डाउट नहीं रहेगा। अगर बाय फ्यूचर आपको Google Adsense की तरफ से एड लिमिट लगता है, आपके पास यूनिक एंड ऑर्गेनिक ट्रैफिक है और उसके बाद Google Adsense की तरफ से एड लिमिट लगता है तो आपको रिमूव कर सकते हैं ईजिली। वो कैसे करना है वो अब मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, वो भी प्रैक्टिकली बताऊंगा कि कैसे आपको रिमूव करना है, कैसे आपको फॉर्म फिल करना है। ओके गाइस, ये था first point. And second point है कि आपको अगर आपके पास Google Adsense का अप्रूवल है तो आप जब जितनी टाइम Google Adsense को चेक करते हैं अकाउंट को, तो आपको उसका C T R C T R आपको मैनेज रखना है, क्योंकि काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम फेस करना पड़ती है सी टी आर। अगर आपका C T R and fifteen percent से मतलब कहा जाए तो कम है तो उसमें आपको प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ेगी। अगर उससे हाई जाता है तो आपको ट्रैफिक लेके आना अपने ब्लॉग पर या अपने ब्लॉग की ऐड को रिमूव करना है। अब काफ़ी ब्लॉगर का यह डाउट रहता है कि वो अगर बाय फ्यूचर आपको एड लिमिट लगती है, काफ़ी लोग क्या करते हैं कि उसमें मैनुअली ऐड यूज़ करते हैं, तो मैनुअली ऐड से उसको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ती है। क्या होता है, हर आप हर एक कोड को आपको रिमूव करना है मैनुअली। अगर आपके पास आपके ब्लॉग पर वन के पोस्ट कंप्लीट हो गई तो उसको आपको रिमूव करने में काफ़ी टाइम लगेगा, और अगर आप बुक टाइम नहीं दे तक नहीं दे सकते तो उसमें आपको प्रॉब्लम होगा कि आपका Google Adsense का अकाउंट डिसेबल हो जाएगा। इसीलिए मैं आपसे रिकमेंड करता हूं कि आपको ऑटो ऐड यूज़ करना है। Auto ad is the best कहा जाए तो आपको अगर कभी बाय फ्यूचर Google Adsense के थ्रू से एड लिमिट लगती है तो उसको आप इजीली रिमूव कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं, जब आपका सी टी आर इंक्रीज़ हो जाता है, ट्वेंटी परसेंट पर चला जाता है और इसमें के क्लिक एंड इम्प्रेशन कम रहता है, तो उससे क्या करोगे आप ऑटो ऐड को ऑफ कर दोगे तो ऑटोमेटिक आपके जो भी पोस्ट थी, वन के पोस्ट है या आपका ब्लॉग है, तो आपके ब्लॉग पर ऐड आना क्लोज हो जाएगा। इससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा और आपका सी टी आर है जो मैनेज हो जाएगा। अगर आपका सी टी आर मैनेज हो जाता है तो Google Adsense कभी आपको एड लिमिट नहीं देगा। एड लिमिट ये हो गया। एंड एड लिमिट और थर्ड पॉइंट है आपका कि एड लिमिट कहाँ से आती है। एड लिमिट है जो आपके ब्लॉग पर, जब आप अपना ब्लॉग को एडिट करते हैं, डिज़ाइन करते हैं या पोस्ट क्रिएट करते हैं, तो आप खुद ही मल्टीपल टाइम आप ओपन करके देख लेते हैं। मल्टीपल टाइम आप ओपन करके देखते हैं तो उसके शुरू क्या होता है, एड शो होती है। एड शो होती है तो क्या करता है Google Adsense आईपी एड्रेस को भी ट्रैक करता है। आईपी एड्रेस को ट्रैक करता है तो उससे क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ती है कि आप अपने ही ब्लॉग को ओपन करके देखते हैं, क्योंकि Google Adsense इम्प्रेशन का भी पैसा देता है। जितना ज़्यादा इम्प्रेशन रहेगा उतना ज़्यादा आपको Google Adsense इम्प्रेशन का पैसा देता है। इसीलिए अपने ब्लॉग पर नहीं देखना चाहिए। अब वो काफ़ी लोगों का डाउट रहता है कि ब्लॉग को नहीं देखेंगे तो एडिटिंग कैसे करेंगे, डिज़ाइनिंग कैसे करेंगे, अपने ब्लॉग को प्रोफेशनल टाइप से कैसे बनाएंगे। मैं आपसे रिकमेंड करता हूँ, मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ, कोई ब्लॉगर आपके साथ एक्सपीरियंस शेयर नहीं करता, मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ। आप अपने ब्लॉग पर एड ब्लॉकर नाम का एक्सटेंशन ऐड करें। जैसे आप यहाँ पर एड ब्लॉकर नाम का एक्सटेंशन ऐड करेंगे तो उससे आपको बहुत अच्छी हेल्प हो जाती है कि आपको ये है, ये देखो फ्रेंड्स, मैं अपने क्रोम पर ad blocker, best ad blocker मैं अपना एक्सटेंशन ऐड करके रखता हूँ, जिससे क्या होता है कि आप अपने ब्लॉग को मल्टीपल टाइम भी ओपन करेंगे तो ऐड शो नहीं होगी। अगर आपके ब्लॉग पर ऐड शो नहीं होती तो कोई प्रॉब्लम भी फेस नहीं करना पड़ेगा आपको। इस कारण से आपको ad blocker and ad blocker extension को ऐड करना चाहिए अपने क्रोम ब्राउज़र पे। अगर आप ऐसा करते तो आपको बहुत अच्छा बेनिफिट मिल जाएगा एड लिमिट के थ्रू। ओके गाइस, अब फोर्थ पॉइंट है आपको कि आपको सोशल मीडिया से कम ट्रैफिक लेके आना है एंड आपको फ्रेंड सर्कल को नहीं बताना। एंड uh, अब पॉइंट आता है, लास्ट पॉइंट है, फिफ्थ पॉइंट को आपको प्रैक्टिकली उस ऐड को कैसे रिमूव करना है। काफ़ी लोगों का यह क्वेश्चन काफ़ी टाइम से बनता है कि मैं प्रैक्टिकली कैसे गूगल को बताऊं कि मेरे पास ओरेकल ट्रैफिक आ रहा है, उसको कैसे पता चलेगा, क्योंकि ट्रैफिक तो कहीं से भी आ सकता है, social media, Google search engine से भी आ सकता है। इसलिए आपको क्या करना है, गूगल पे जाना है, यहाँ पर आपको टाइप करना है, यहाँ पर आपको टाइप करना है Google AdSense help, Google AdSense help. जैसे ही आप इसको टाइप करेंगे तो आपके सामने ये ऑप्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर लिखा है Google AdSense help Google support, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप नेक्स्ट पेज पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पर ये इस क्वेश्चन पे आप जो भी प्रॉब्लम हो एंड एड लिमिट से रिलेटेड, पेमेंट से रिलेटेड, एड मैनेज से रिलेटेड एंड पॉलिसी रिपोर्टिंग से रिलेटेड, आप इसमें फीडबैक दे के अपना ब्लॉग एड लिमिट को रिमूव करा सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप पेमेंट में आपको कोई प्रॉब्लम आती है एंड पेमेंट एफ ए क्यू आता है, पेमेंट प्रोसेस आती है, payment and from form of payment का आता है, पेमेंट प्रॉफिट आता है, प्रोफाइल आता है। एंड यहाँ से आप payment details verification, text verification, अभी जो प्रेजेंट में आया टेक्स्ट वेरिफिकेशन भी करना है एंड एड मैनेज, ये है आपको कि एड मैनेज आपको कैसे करना है। काफ़ी इसमें लिखा है setup ad on your website, auto ads, ad ad units and code implementation guides and how ad work, blocking control and product partners. आपको जो भी डाउट हो एड लिमिट से रिलेटेड तो आप यहाँ पर अपना फीडबैक दे सकते हैं। एक क्वेश्चन को सेलेक्ट करके, जैसे मैं यहाँ पर देता हूँ and how how ads work and block blogging block control, इसमें आप क्लिक करेंगे तो आपको उस क्वेश्चन पे ले जाएगा, तो आप यहाँ से इजीली रीड कर सकते हैं। इसमें आपको पूरा एक्सटेंशन इस वीडियो को आप देख सकते हैं और आप इसको रीड करके सॉल्व कर सकते हैं। और अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है या आपके पास मनी में प्रॉब्लम है तो आप यहाँ पर Google Adsense को कम्युनिकेट कर सकते हैं। कम्युनिकेट करेंगे तो आपको Google Adsense जो एम्प्लॉय रहेगा तो आपको हेल्प करेगा और उस हेल्प का आपको बेनिफिट मिलेगा कि आपका जो एड लिमिट लगती है वो फिक्स हो जाएगी। आप अपना जो भी प्रॉब्लम हो उससे डिस्कस करके, कम्युनिकेट करके उस प्रॉब्लम को सॉल्व करा सकते हैं ईजिली। काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम आती है साइट अप्रूव से रिलेटेड एंड मैनेज एड से रिलेटेड, यहाँ पर आप रिमूव करा सकते हैं, आपको इसमें कोई प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ेगी। ये पॉइंट है, आप इस पॉइंट को विशेष ध्यान रख के अपने एड लिमिट को रिमूव कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी बिगनर का यह प्रॉब्लम रहता है कि मेरा ब्लॉग था, अप्रूव हुआ, अर्निंग हुआ एंड सिक्सटी डॉलर हुआ एंड हंड्रेड डॉलर कंप्लीट होने वाला था, उसमें एड लिमिट लग के मेरा adsense का अकाउंट कहा जाए तो ब्लॉक हो गया, बैन हो गया एंड डिसेबल हो गया। तो उसको कैसे सॉल्व करना है, कैसे फिक्स करना है, कैसे रिकवर करना है, इसकी हेल्प से आप इजीली कर सकते हैं, आपको इसमें कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगी। ओके गाइस, आप यह पॉइंट रख के आप अपने अपने Google Adsense account को सेव रख सकते हैं, सिक्योर रख सकते हैं। और आपको सीटीआर हमेशा चेक करना चाहिए कि आपका मैक्सिमम सीटीआर नहीं होना चाहिए। और मैं आपसे लास्ट जाते जाते एक बार और बोल रहा हूँ कि आपको हमेशा अपने ब्लॉग पर ऑटो ऐड लगाना है। अगर आप मैनुअली ऐड लगाते हैं तो आप टॉप हेडर में लगा सकते हैं, बॉटम में लगा सकते हैं, फुटर में लगा सकते हैं। आपको मैनुअली ऐड को अपने पोस्ट पर ऐड नहीं करना। अगर आप पोस्ट पर ऐड करते हैं तो आपको बाय फ्यूचर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। ओके गाइस, वीडियो को लास्ट से देखने के लिए धन्यवाद। मैं blogger, WordPress and digital marketing से रिलेटेड आपके लिए रिसर्च करके न्यू न्यू कंटेंट लेके आता रहता हूँ। और अगर आपको जो भी प्रॉब्लम है आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपके हंड्रेड परसेंट हेल्प करूँगा। ओके गाइस, मेरे को मोटिवेट करने के लिए एक लाइक तो करके ही जाएँ। जय हिंद।